मैंने इग्नू में असाइनमेंट जमा किए थे, उसका स्टेटस इस प्रकार से देखने के लिए मिल रहा है। जैसे कि स्क्रीन पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहे हैं, हमने असाइनमेंट जो है यहाँ पर जमा कर दिए गए थे एमएसओ को लेकर और हमारा स्टेटस भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, यदि आप भी अपना इग्नू का असाइनमेंट दे चुके हैं और अगर अपना असाइनमेंट चेक नहीं कर पा रहे हैं कि आपका असाइनमेंट जमा हुआ है या नहीं हुआ है, तमाम इन तरह के तमाम जो बातें हैं दोस्तों, हम आज इस वीडियो में आप सभी के पास प्रदर्शित करने वाले हैं। इसीलिए आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि वीडियो को कंप्लीट रूप से ज़रूर से ज़रूर आप देखिएगा। इसमें आप सीख पाइएगा कि यदि आपने असाइनमेंट ऑनलाइन जमा किए हैं चाहे ऑफलाइन जमा किए हैं, आपका असाइनमेंट अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है, कंप्लीट जानकारी आपको देंगे। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी इस वीडियो के नीचे कमेंट करिए कि आप जो असाइनमेंट जो भेजे थे वो ईमेल के माध्यम से भेजे थे या स्टडी सेंटर पर जाकर आप जमा किए थे, आपने हार्ड कॉपी जमा किया था कि आपने सॉफ्ट कॉपी जमा किया था, आप किस सब्जेक्ट से हैं वो भी नीचे मेंशन जरूर करिएगा। और अगर आप अपना असाइनमेंट का स्टेटस नहीं चेक कर पा रहे हैं तो अपना डेट ऑफ बर्थ और अपना असाइनमेंट का, अपना इनरोलमेंट का रोल नंबर, इनरोलमेंट नंबर वो नीचे ज़रूर मेंशन करिए, ताकि हम आपको बता पाएंगे कि आपका असाइनमेंट इग्नू के पास पहुंचा है या नहीं पहुंचा है। तो आप इस प्रकार से अपने स्टेटस को देख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको एक लिंक देंगे, ये ये लिंक आपको मिलेगा। इस लिंक के जरिए आप डायरेक्टली अपने असाइनमेंट को स्टेटस को आसानी से चेक कर सकते हैं। असाइनमेंट प्रोजेक्ट हो, प्रैक्टिकल हो, सबमिशन हो, स्टेटस को चेक इन आप आसानी से कर सकते हैं। इस वीडियो के नीचे सिंपली दोस्तों आप अपने नो डिजिट का जो भी इनरोलमेंट नंबर होगा इस बॉक्स पर भर देने। भरने के बाद सिंपली दोस्तों आप अपने कोर्स को, सब्जेक्ट को चूज करने। यहाँ पर तमाम सब्जेक्ट है, तमाम कोर्सेस है, जिस भी सब्जेक्ट से आप बिलोंग करते होंगे वो सारे के सारे सब्जेक्ट यहाँ पर मौजूद है। वो अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट कीजिए दोस्तों। जैसे एम कॉम है तो एम कॉम यहाँ पर सेलेक्ट करिए, यहाँ इनरोलमेंट नंबर डालिए और सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे दोस्तों वैसे आपको इस प्रकार से चार्ट आपको बन के आ जाएंगे, जैसे कि स्क्रीन पर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, आसानी से यहाँ पर आप समझ पा रहे होंगे दोस्तों। यहाँ पर पूरी के पूरी सबसे पहले यहाँ पर आपका जो भी इनरोलमेंट नंबर है वो इनरोलमेंट नंबर आपको यहाँ पर स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहे होंगे। यहाँ पर उसी प्रकार से आपका स्क्रीन पर दोस्तों इनरोलमेंट नंबर सबसे पहले यहाँ पर विजिट होगा, उसके बाद कौन सा प्रोग्राम है वो प्रोग्राम आपको दिखाई देंगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बता दें, उसके बाद आपका जो भी सब्जेक्ट होगा वो सब्जेक्ट यहाँ पर दिखाई देंगे, कोर्स सब्जेक्ट असाइनमेंट दिखाई देंगे, आप किस सेक्शन से बिलोंग करते हैं वो भी दिखाई देंगे। आप 2019 में एडमिशन लिए थे, 20 में एडमिशन लिए थे, जब भी लिए थे, यहाँ पर पूरा का पूरा आपका कोर्स कोड दिखाई देंगे, जो भी कोर्स कोड है वो सारा का सारा।
उसके बाद यहाँ पर दोस्तों रिसीव टू प्रोसेस, यानी कि दोस्तों आपका असाइनमेंट को प्राप्त हो चुका है इग्नू को और आपका दोस्तों यहाँ पर प्रोसेस में कंप्लीटेड है। यहाँ पर दोस्तों एक प्रोसेस्ड लिखा है और एक प्रोसेस लिखा है। इसका प्रोसेस्ड का मतलब होता है आपका मार्क्स चढ़ चुका है और प्रोसेस मतलब अभी जो दोस्तों प्रोसेस में है, अभी इसका मार्क्स जो है नहीं चढ़ा हुआ, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। जहाँ जहाँ ये चीज़ लगा हुआ है यानी कि उसका मार्क्स को चढ़ चुका है, लेकिन बाकी इन सब्जेक्ट पर अभी प्रोसेस में है, प्रोसेस्ड नहीं हुआ है, इस चीज़ को यहाँ पर खास ख्याल रखिएगा। और ये सारे के सारे पेपर दोस्तों 28 अगस्त को पूरा का पूरा जारी यहाँ पर कर दिया गया, 28 अगस्त को पूरा का पूरा कंप्लीट। तो आप अभी का अभी तुरंत जाइए दोस्तों और अपने इनरोलमेंट नंबर और अपने सब्जेक्ट को चूज कीजिए और नीचे कमेंट करिए कि आपको स्टेटस में क्या दिखाई दे रहे होंगे, कि आपका स्टेटस सही से दिख रहे हैं या नहीं दिख नहीं दिख रहे हैं तो ज़रूर कमेंट करिएगा दोस्तों। और इग्नूस के रिलेटेड वो पल पल खबर जो आपको कहीं भी देखने के लिए नहीं मिलता है वही खबर आपको इस चैनल पर देखने के लिए मिलता है। इसीलिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों, बेल का आइकन को पुश करिए और जुड़ जाइए आने वाला हर प्रकार का वीडियो देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो का सेक्शन हम यहीं तक ख़त्म करते हैं। आशा करते हैं कि ये वीडियो भी आप सभी के लिए हेल्पफुल हुआ होगा, ये सभी लोगों के लिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.